Hello everyone, I am Mahak और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel education tech flow. तो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम में एक वीडियो लेके आ रही हूँ जिसमें हम कवर करने वाले हैं हिंदी जेनरिक बी, हिंदी साहित्य और भाषा का उद्भव विकास। क्यों? क्योंकि कल हमारा एग्ज़ाम है जिसमें हमारे चार यूनिट आने वाले हैं, जिसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट है वो है यूनिट फर्स्ट। तो इस वीडियो में जो हम कवर करने वाले हैं वो है यूनिट फर्स्ट, हिंदी भाषा और साहित्य। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये हिंदी का उद्भव सामान्य परिचय। तो जो भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे वो मोस्ट इम्पोर्टेंट करेंगे, जो कि कल के एग्ज़ाम के आने में सबसे ज़्यादा चांसेस है। तो रुकिए, मैं अपना पेन और स्टार्ट कर देती हूँ। जैसे कि आप आप सभी को पता होगा, जो हिंदी भाषा का साहित्य है उसे चार कालखंडों में बांटा गया है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल। लेकिन उससे पहले क्या था, जो उससे पहले थे वो अपभ्रंश होते थे, अपभ्रंश होते थे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये अपभ्रंश के इन तीन उपरूपों से हिंदी की पांच उपभाषाओं का निर्माण हुआ है। जो अपभ्रंश थे वो तीन अपभ्रंश थे, जिससे कि हिंदी भाषा जो तीन उपभ्रंश से पांच उपभाषाओं का निर्माण हुआ है और उन पांच उपभाषाओं से अट्ठारह बोलियां विकसित हुई हैं। ये बोलियां हम ऑलमोस्ट सभी जानते हैं, लेकिन इसको अब हमें डीपली पढ़ना पड़ेगा। जो अपभ्रंश थे वो तीन अपभ्रंश थे, शौरसेनी, मागधी और अर्धमागधी, जिनसे पांच उपभाषाओं का निर्माण हुआ है। पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी, बिहारी, पूर्वी। शौरसेनी के अंदर पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी और पहाड़ी आता है। मगधी के मागधी के अंदर बिहारी और अर्धमागधी के अंदर पूर्वी हिंदी। और इनसे अट्ठारह बोलियों का विकास हुआ है, जो कि हम सभी जानते हैं। खड़ी बोली जैसे कि जो हमारे दिल्ली, देहरादून, मुरादाबाद, सहारनपुर, जो इन एरियो में बोली जाती है वो खड़ी बोली है। ब्रज भाषा हरियाणवी हरियाणा में बोली जाती है। बुंदेली जो बुंदेलखंड की है, कन्नौजी, निमाड़ी, जयपुरी, तो ये सब हैं। लेकिन अब हम इन्हें डीप में पढ़ेंगे क्योंकि एग्ज़ाम में हमें ये चार्ट तो ऑलमोस्ट बनाना पड़ेगा, बट इनके लिए लिखना भी पड़ेगा। तो चलिए अब हम इसे डीप में पढ़ लेते हैं। हम सारा नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है, जो हमें एग्ज़ाम में लिखना है, हम उसी के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। तो पश्चिमी हिंदी, इस शौरसेनी अपभ्रंश से हिंदी की उपभाषा पश्चिमी का उद्भव होता है। जैसे कि आप, मैंने आपको बताया ये तीन अपभ्रंश है, शौरसेनी, मागधी और अर्धमागधी। तो शौरसेनी के अंदर पश्चिमी हिंदी ये सबसे पहली है, फिर राजस्थानी, पहाड़ी। तो हमें ऐसे लिखना है, शौरसेनी अपभ्रंश से हिंदी की उपभाषा पश्चिमी हिंदी का उद्भव हुआ है। तो जो पश्चिमी हिंदी है उसके अंदर छः उप छः बोलियाँ आती हैं। खड़ी बोली, जिसमें से पहली है खड़ी बोली। हमें इनमें बहुत डीप में नहीं लिखना, बस मोटा मोटा थोड़ा बहुत तो लिख ही देना। जैसे आधुनिक हिंदी का मानवीकृत रूप खड़ी बोली को माना जाता है। खड़ी बोली का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से पश्चिमी हिंदी उपभाषा से हुआ है। बस इतना तो लिख ही देना है ताकि हमें अच्छे खासे नंबर मिल सकें। और थोड़ा ये तो सबको ही पता होगा कि खड़ी बोली है जो कहाँ बोली जाती है, दिल्ली, मेरठ, बिजनौर, देहरादून और मैदानी भाग सहारनपुर, मुजफ्फरनगर। तो इनमें से चार तीन चार नाम भी बहुत होंगे। तो ये हो गया खड़ी बोली। अब आया इसके अंदर ही ब्रजभाषा। अब जो ब्रजभाषा है, खड़ी बोली की भांति ब्रजभाषा का उद्भव भी शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ ये तो हमें सब में ही लिखना है, चाहे वो शौरसेनी से हुआ हो, चाहे वो मागधी से हुआ हो, चाहे अर्धमागधी से हुआ, ये तो हमें लिखना ही है कि जो इसका विकास है, जो इसका उद्भव है, वो कौन से अपभ्रंश से हुआ है और कौन सी उपभाषा में हुआ है, क्योंकि उपभाषा पाँच हैं, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी, बिहारी और एक का नाम क्या है, पूर्वी हिंदी। सो ब्रजभाषा, ये ब्रजभाषा भी ऑलमोस्ट हमारा हो ही जाएगा। अब आई हरियाणी, मतलब ये भी हम जानते हैं हरियाणी बोली का उद्भव भी पश्चिमी हिंदी से हुआ है। हरियाणा शब्द की उत्पत्ति पर ही कई मत हमें मिलते हैं। अब बुंदेली, मध्य प्रदेश, जैसे मैंने बताया था जो बुंदेलखंड में बोली जाती है उसे बुंदेली कहा जाता है। जो मध्य प्रदेश के बुंदेली राजपूतों के स्थान पर बुंदेलखंड कहते हैं उसे वहाँ की बोली बुंदेली कहलाती है। इसका विकास शौरसेनी अपभ्रंश के पश्चिमी हिंदी उपभाषा से हुआ है। ये हमें हर उसमें लिखना है कि जो इसका अपभ्रंश है वो क्या है और इसकी उपभाषा क्या है। तो बुंदेली। अब कन्नौजी, कन्नौजी नगर के नाम पर इस बोली का नाम कन्नौजी पड़ा है। कन्नौजी पर ब्रज का बहुत अधिक प्रभाव दिखाई पड़ता है, इस कारण विद्वान इसे ब्रज के ही एक उपबोली मानते हैं। तो ये भी बहुत इजी है कि कन्नौज नगर के नाम पर ही इसका जो नाम है वो कन्नौजी पड़ा है और इसका पे जो ब्रज भाषा का प्रभाव है वो बहुत अधिक माना जाता है। अब इसके आगे जो शौरसेनी उपभ्रंश के पश्चिमी हिंदी की लास्ट बोली है निमाड़ी। निमाड़ी क्या है? पश्चिमी हिंदी उपभाषा से हिंदी की बोली निमाड़ी का जन्म होता है। मध्य प्रदेश के निमाड़ प्रांत की बोली निमाड़ी है। जैसे कन्नौज का नाम कन्नौज पे पड़ा, बुंदेलखंड का नाम बुंदेली भाषा हो गया, ऐसे निमाड़ प्रांत में जो बोली जाती है वो निमाड़ी बोली है। अब जो हमारी पहला अपभ्रंश था शौरसेनी, और उसके अंदर जो पहली भाषा थी पश्चिमी हिंदी, उसके अंदर छः बोलियाँ थी, वो हमारी हो चुकी हैं। अब जो पहला हमारा अपभ्रंश है शौरसेनी, उसके अंदर जो दूसरी उपभाषा राजस्थानी, अब हम उसे पढ़ने वाले हैं।
अब राजस्थानी राजस्थानी के अंदर चार बोलियाँ आती हैं, जयपुरी, मारवाड़ी, मेवाती और मालवी। अब हम इसमें देख लेते हैं। अब जो जयपुरी है वो पूर्वी राजस्थान में बोली जाती है, मारवाड़ी जो है वो पश्चिमी राजस्थान में बोली जाती है और इनके साथ कुछ और भी क्षेत्र जुड़े हुए हैं, उनमें से आप पढ़ना चाहें तो एक दो पढ़ सकते हैं, वरना इतना भी सफिशेंट रहेगा। ये यहाँ पे सब लिखा हुआ है। ऐसी थर्ड है मेवाती जो उत्तरी राजस्थान में बोली जाती है, मालवी जो दक्षिणी राजस्थान में बोली जाती है। अब शौरसेनी की हमने दो उपभाषा कर रही हैं, पश्चिमी हिंदी और राजस्थानी। अब तीसरी है पहाड़ी, जो पहाड़ी को भी पहाड़ी भाषा को भी दो बोलियों में डिवाइड किया गया है, पश्चिमी पहाड़ी और मध्यवर्ती पहाड़ी। जो पश्चिमी पहाड़ी है शौरसेनी अपभ्रंश से पहाड़ी उपभाषा से पश्चिमी पहाड़ी का उद्भव हुआ है। मैंने कहा था ना कि ये तो लाइन हमें लिखनी है इसकी, ये कौन से अपभ्रंश से और कौन से उपभाषा से इसका विकास हुआ है, तो ये हमें हर बोली में लिखनी पड़ेगी। जो पश्चिमी पहाड़ी है, पश्चिमी हिंदी मुख्य रूप से चंबा, ये इनके एरिया लिखे हैं, तो बस हमें इतना ही लिखना है कि इसका कौन से अपभ्रंश से कौन सी उपभाषा से विकास हुआ है, और नॉर्मली अगर हमें पता है या कहाँ कहाँ बोली जाती है, बस वो इतना ठीक रहेगा। अब मध्यवर्ती पहाड़ी, मध्यवर्ती पहाड़ी में भी सेम यही चीज़ है। अब हमारा पहला अपभ्रंश कंप्लीट हो चुका है, शौरसेनी अपभ्रंश। अब जो दूसरा अपभ्रंश है वो है मागधी अपभ्रंश, जिसमें मागधी में हमारी एक ही बोली, एक उपभाषा आती है बिहारी, और तीन बोलियां आती हैं, जिसमें भोजपुरी, मगही और मैथिली। सबसे पहले माग मागधी अपभ्रंश। मागधी अपभ्रंश से हिंदी की उपभाषा, हिंदी की उपभाषा बिहारी का उद्भव उद्भव होता है। मतलब ये इस अपभ्रंश से जो हमारे उपभाषा मिलती है वो बिहारी है, और बिहारी से तीन बोलियों का बिहारी से जो बिहारी उपभाषा है उससे तीन बोलियों का विकास होता है, भोजपुरी, भोजपुरी, मगही और मैथिली। तो इसमें भी यही है, जो भोजपुरी है ये बिहार के शाह, यहाँ पे लिखा है देखिए, ये जो शाहबाद में ज़िले के भोजपुर गांव के नाम पर इसका नाम भोजपुरी पड़ गया। बस हमें नॉर्मली इतना ही याद रखना है, इनमें इतना ठीक रहेगा। अब मगही, मगध शब्द से मागधी बना है और मागधी का ही एक विकसित रूप है मगही। ये कहाँ कहाँ बोली जाती है? पटना, हज़ारीबाग, भागलपुर, पलामू आदि, इन सब क्षेत्रों पे। ऐसे ही मैथिली। अब हमारे दो अपभ्रंश कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमारा जो तीसरा अपभ्रंश है वो है अर्धमागधी, जिसमें हमारी एक उपभाषा आती है पूर्वी हिंदी, और पूर्वी हिंदी के अंदर हमारी तीन बोलियाँ आती हैं, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, इसमें भी नॉर्मली यही अवधी, जो अवधी भाषा है उसका केंद्र क्या है? अयोध्या। वो अवध प्रांत में बोली जाती थी। मीन्स जो हमारे पहले प्रांत थे उनमें भी अवध एक बहुत बड़ा प्रांत था जो जिसका केंद्र है अयोध्या। बघेली, मध्य प्रदेश के बघेले, इसमें मध्य प्रदेश के बघेले राजपूतों की बोली बघेली कहलाती है। छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ की बोली छत्तीसगढ़ी कहलाती है। तो अगर हम देखें तो इनमें हमें ज़्यादा कुछ लिखना भी नहीं है, तो बस तीन अपभ्रंश है हमारे, शौरसेनी, मागधी, अर्धमागधी, और जिनसे हमारे पांच उपभाषाओं का विकास हुआ है। पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी, शौरसेनी अपभ्रंश में, बिहारी मागधी में, पूर्वी हिंदी अर्धमागधी में, और जिनसे अट्ठारह बोलियां विकसित हुई हैं। जो छः बोलियां हैं वो पश्चिमी हिंदी में, चार बोलियां राजस्थानी में, दो पहाड़ी में, तीन बिहारी में और फिर से तीन पूर्वी हिंदी में। बस इनमें हमें थोड़ा बहुत ही लिखना है। अगर ये क्वेश्चन आया तो हम ये चार्ट बना के इनके बारे में थोड़ा थोड़ा लिख सकते हैं। तो अब जो हमारा सेकंड इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो है आ, मतलब जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उसे चार कालखंडों में बांटा गया है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। तो चलिए हम अपने जल्दी से उसी पेज पे चलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आदिकाल है, आदिकाल को एक हज़ार पचास से तेरह सौ पिछहत्तर तक बांटा गया है और भक्ति काल को तेरह सौ पिछहत्तर से सत्रह सौ और रीतिकाल को सत्रह सौ से उन्नीस सौ और आधुनिक काल को उन्नीस सौ से अब तक। तो इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो आदिकाल और आधुनिक काल है। तो जो आदिकाल है अब हम उसे जल्दी से कवर करते हैं। आदिकाल का जो समय है वो एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर पचहत्तर तक है। आदिकाल को एक महत्वपूर्ण काल माना जाता है। क्यों? क्योंकि जो अपभ्रंश के काव्य रचनाएं हैं उनसे बढ़कर हिंदी भाषा में जो काव्य रचनाएं आए हैं वो इसी काल में आए हैं। तो आदिकाल को बहुत महत्वपूर्ण काल माना जाता है। और आदिकाल के कुछ और भी नाम है, वीर काल, वीर गाथा काल, चारण काल, विजयपन काल, आधुनिक काल, अरुण काल। तो ये सारे आदिकाल के नाम हैं। अब आदिकाल की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं जो कि अब हमें इसमें पढ़नी है और वो मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, जो कि हमारे टेस्ट में भी आई थी इंटरनल एग्ज़ाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आदिकाल की जो भी विशेषताएं, आध्यात्मिकता। सबसे पहले ये आध्यात्मिकता। आदिकाल में बौद्धवाद, जैन कवि, नाथ योगी, सूफी और संत आध्यात्मिक स्वयं में अनेक प्रवृत्ति का सामुच्चय से तत्व चिंतन परंपरा का विरोध, भक्ति भावना आते हैं। ये जी जैसे कि आप देख सकते हैं जो इसकी पहली विशेषता है आध्यात्मिकता। आध्यात्मिकता का मतलब क्या होता है? जो आध्यात्मिकता है कि जो जितने भी उस टाइम के कवि थे वो आध्यात्मिक थे। आध्यात्मिक थे मीन्स उनके पास जो ज्ञान तो था लेकिन उसे वो ठीक तरह से यूज़ नहीं करते थे, आध्यात्मिक थे। अब जो इसकी दूसरी विशेषता है वीरों की गाथा। जैसे जो आदिकाल था वो था उस काल में जो कवि थे ना वो, वो जो बड़े बड़े राजा होते थे तो उनके ही दरबार में रहा करते थे और उन्हीं की मतलब उन्हीं के बारे में लिखते थे, उनकी वीरता के बारे में सब चीज़ उन्हीं के लिए लिखते थे। तो वीरों की गाथा जैसे वो जीतते थे लड़ते थे तो उनकी बड़ाई चढ़ाई करके वीरों की गाथा मतलब उनके लिए ही कहानियाँ लिखते थे कि उन्होंने ऐसा किया, उन्होंने ऐसा किया। तो वीरों की गाथा का मतलब यहाँ ये है। और थर्ड, वीर रस की प्रधानता, जैसे कि जहाँ पे वीरता दिखाई जाती है तो वहाँ पे वीर रस का इस्तेमाल होता है। तो वहाँ पे जो आदि काल था उसमें वीर रस की प्रधानता होती थी। क्यों? क्योंकि वीर रस और श्रृंगार रस, क्योंकि जो लड़ाई झगड़े होते थे राजाओं के बीच वो ज़मीन पे या सुंदरियों पे, जो कि रानियाँ होती थी उन पे होते थे। तो जो सुंदरियों की सुन, मतलब उनकी सुंदरता बताने के लिए किया जाता था तो श्रृंगार रस का होता था और उनकी वीरता दिखाने के लिए वीर रस का उपयोग किया जाता था। और युद्धों का सजीव वर्णन, जो कि आप फोर्थ पॉइंट देख सकते हैं, युद्धों का सजीव वर्णन। ऐसा क्यों? क्योंकि जो उस टाइम पे कवि थे वो राजाओं के साथ युद्धों में सैनिकों की तरह भाग लेते थे और उस चीज़ को वो, वो बिल्कुल इस तरीके से दिखाते थे सजीव वर्णन, क्योंकि जब वो सैनिकों की तरह भाग लेते थे और उसी को वो वैसे ही कविता में प्रकट करते थे। आश्रयदाताओं की प्रशंसा तथा राष्ट्रीयता का अभाव, जैसे कि मैंने अभी बताया कि जो उस टाइम के कवि थे वो राजाओं के दरबार में ही रहते थे। जब उनके दर तो वो उनके आश्रयदाता थे, मतलब जो जिसको रखता है आश्रय देता है, रहने के लिए जगह देता है, वो आश्रयदाता, मतलब जो आश्रयदाता राजा थे उनकी प्रशंसा करते थे। और राष्ट्रीयता का अभाव, क्योंकि जो कवि थे वो अपना राष्ट्र राजाओं को मानते थे और जो राजा थे वो पंद्रह बीस पचास ग्रामों को ही अपना राष्ट्र मानते थे। जब कोई राष्ट्रीयता की भावना किसी के अंदर नहीं थी, ना कवियों में, ना राजाओं में, ना वहाँ के लोगों में, तो आश्रयदाताओं की प्रशंसा तथा राष्ट्रीयता का अभाव और जनजीवन के संपर्क का अभाव। जैसे कि आप जानते हैं कि जब वो इन्हीं आश्रयदाताओं की प्रशंसा करते थे, राष्ट्रीयता का अभाव था, तो जनजीवन जो वहाँ के लोग हैं उनके पास क्या परेशानी है क्या नहीं, जो भी था उन सबसे किसी को कोई लेना देना नहीं था, ना ही किसी कवि को उनके लिए कुछ नहीं लिखा जाता, जनजीवन से कोई संपर्क नहीं था। आ, क्योंकि अगर वो उनके लिए कुछ लिखते तो उन्हें कुछ नहीं मिलता। लोभ के लालच में अगर वो आश्रयदाताओं के लिए अच्छा लिखते थे, उनकी वीरगाथा लिखते थे, तो उन्हें स्वर्ण लोभ था कि उन्हें उसके बदले स्वर्ण मिलेगा, सोना मिलेगा या जो भी उन्हें मिलता।
अब ऐतिहासिक असंगतियाँ मीन्स ऐतिहासिक मतलब जो तिथियाँ वहाँ पे लिखी हैं और जो इतिहास में है वो कुछ मैच भी नहीं करती, तो ऐतिहासिक असंगतियाँ कि वो कुछ मैच नहीं करती। और अतिशयोक्ति वर्णन कि जो उनका वर्णन होता था राजाओं की बहादुरी का, वो अतिशयोक्ति होता था, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता था कि मतलब जितना वो होते भी नहीं थे उससे भी कई गुना ज़्यादा किया जाता था कि मतलब वो उन्होंने ऐसे किया, उन्होंने ऐसे किया, क्यों? क्योंकि अगर वो ऐसे करते थे तो उन्हें वो राजा उन्हें खुश होके उन्हें कभी कुछ देते थे, कभी कुछ देते थे। और श्रृंगार रस का वर्णन, ये तो मैंने आपको अभी बता ही दिया है कि जो सुंदरियाँ होती थी उनकी सुंदरता का वर्णन किया जाता था राजा के दिल में प्रेम जगाने के लिए। एंड दसवां है प्राकृतिक चित्रण, कि जो प्रकृति थी उसका चित्रण किया जाता था, नगरों का, पहाड़ों का, नदियों का, इन सब का प्राकृतिक चित्रण, प्रकृति के लिए जो भी किया जाता था प्राकृतिक चित्रण। अब जो हमारा आदिकाल है वो भी कंप्लीट हो चुका है। अगर हम एक बार इसको रिवाइज़ करें तो आदिकाल में भी ज़्यादा हमने कुछ भी नहीं पढ़ा। बस आदिकाल में क्या है, आध्यात्मिकता और वीरों की गाथाएँ, मतलब उन वीरों की कहानियाँ, राजाओं की, और वीर रस और श्रृंगार रस की प्रधानता, युद्धों का सजीव वर्णन, आश्रयदाताओं की प्रशंसा, राष्ट्रीयता का अभाव और अति अतिशयोक्ति वर्णन, श्रृंगार ये भी हमने पढ़ लिया। और प्राकृतिक चित्रण, इसमें भी ज़्यादा कुछ नहीं है, बहुत ईजी है, अगर आएगा तो हम कर सकते हैं। अब आया भक्तिकाल, वो भी वो भी इम्पोर्टेंट है। अब हम भक्तिकाल को वो देख लेते हैं। जो सबसे पहले भक्तिकाल के कवि हैं उन्हें डिवाइड, भक्तिकाल वैसे भक्ति का मतलब बेसिकली क्या होता है जो हमें इसमें दे रखा है, श्रद्धा और प्रेम के योग को भक्ति कहते हैं। मतलब श्रद्धा और प्रेम, श्रद्धा और प्रेम के योग को भक्ति कहते हैं। तो जो भक्ति काल है उसके कवियों को निर्गुण और सगुण में बांटा गया है। मतलब निर्गुण और सगुण। निर, निर्गुण का मतलब है जो ये मानते थे कि कण कण में ईश्वर है, मतलब कुछ भी चीज़ हो उसमें ईश्वर है, कि हमें ये मतलब किसी पर्टिकुलर चीज़ को मानने की ज़रूरत ऐसा नहीं है। और जो सगुण भक्ति है उसमें एक पर्टिकुलर इंसान को, जैसे किसी भी ईश्वर को ऐसा माना जाता था, लेकिन निर्गुण में ये माना जाता था कण कण में भक्ति है। सगुण में किसी एक पर्टिकुलर को माना जाता था कि हाँ वो ईश्वर है। अब जो निर्गुण है उसे ज्ञानाश्रयी शाखा और प्रेमाश्रयी शाखा में डिवाइड किया गया है, जिसके जो कवि हैं वो आप देख सकते हैं। कबीर, रैदास, पीपा, सेना, दयालुदास ज्ञानाश्रयी शाखा में आते हैं। जायसी, मंझन, कुतुबन, उस्मान प्रेमाश्रयी शाखा में आते हैं। और सगुण भक्ति में राम भक्ति और कृष्ण भक्ति है। और कृष्ण भक्ति को भी तुल मतलब जो उसके कवि हैं तुलसीदास, रामदास और एक तरफ है सूरदास, नाभादास, केशवदास एक्सेट्रा। वैसे तो बस हमारे लिए थोड़ा ही इम्पोर्टेंट है कि निर्गुण भक्ति क्या है, सगुण भक्ति क्या है। जो कण कण में मानते थे वो निर्गुण भक्ति, और सगुण भक्ति जो एक पर्टिकुलर एक, एक चीज एक इंसान को मानते हैं।
और अब जो इसकी विशेषताएँ वो हैं ईश्वर के प्रति उत्कट प्रेम। भक्ति काल में हम बेसिकली यही समझते हैं कि मतलब भक्ति का मतलब ही क्या होता है कि ईश्वर से प्रेम करना। तो इसकी पहली विशेषता यही होगी ईश्वर के प्रति उत्कट प्रेम, मतलब ईश्वर से हद से ज़्यादा प्यार करना। और सेकंड आराध्य का स्वरूप, मतलब आराध्य का स्वरूप का मतलब भक्ति काल में ज्ञान मार्ग प्रेम मार्ग भक्ति, मतलब आराध्य का स्वरूप कि जो हर कवि था उसका एक अपना स्वरूप था कि हर एक वो अपने एक ईश्वर को मानता था कि आराध्य मतलब आराध्य का मतलब वर्शिप, पूजा, पूजा करना, आराध्य का स्वरूप। अब इसका जो थर्ड है गुरु महिमा एवं नाम स्मरण। गुरु महिमा मतलब उस टाइम कवि निर्गुण कवि हो सगुण कवि हो, ये माना जाता था कि बिना गुरु के को, मतलब कोई भी ईश्वर की प्राप्ति नहीं कर सकता। जब गुरु अपने शिष्य को रास्ता दिखाता है जब भी वो उस पर चल के ईश्वर की प्राप्ति कर सकता है। और ज्ञान, अब फोर्थ है ज्ञान शास्त्र की अनावश्यकता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब ज्ञान शास्त्र की अनावश्यकता, जो ज्ञान शास्त्र की अनावश्यकता है इसका मतलब ये है कि ईश्वर को पाने के लिए ज़रूरी नहीं है हम शास्त्र ज्ञान लेके हम पंडित बन के, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ भी है, जैसे भक्ति काल के लिए किसी को शास्त्र ज्ञान पर कर पंडित बनने की ज़रूरत नहीं है कि ये नहीं कि हम शास्त्र ज्ञान के पंडित बने या कुछ और बने उसके बाद ही हमें ईश्वर की प्राप्ति होगी, ऐसा नहीं है कि शास्त्र शास्त्र ज्ञान की अनावश्यकता, ऐसा कुछ नहीं है, हमें ऐसे भी ईश्वर की प्राप्ति हो सकती है। अब पाँच समानता का भाव, कि भक्ति में जो सबसे इम्पोर्टेंट होता है वो समानता ही होती है, समानता का भाव। अब सिक्स है रूढ़ियों और आडंबरों का विरोध, कि जो कवि थे उन्होंने रूढ़ियों और आडंबरों का विरोध किया, मतलब कि जैसे कि मूर्ति पूजा, रोज़ा रखना, नमाज़ पढ़ना, पूजा करना, उन्होंने इन सब का विरोध ही किया कि भक्ति मतलब पत्थरों में या व्रत में, रोज़ों में, यहाँ आप यहाँ पे देख सकते हैं, इन सब में नहीं मिलती। तो उन्होंने जो ये रूढ़ियाँ चलती आ रही थी उन्होंने इसका विरोध किया। अब नारी के प्रति दृष्टिकोण, नारी के प्रति जो उनका दृष्टिकोण था, मीन्स जो देवियाँ थीं, मतलब जैसे कि सीता, उर्मिला, कौशल्या, उन जो पवित्र नारियाँ थीं कि उनके लिए उनका क्या दृष्टिकोण था, और जो मतलब कुछ नारियों की वो निंदा करते हैं। यहाँ पे कबीर का एक दोहा भी दे रखा है, तो यहाँ पे कुछ नारियों की निंदा करते हैं, जो पवित्र नारियाँ हैं जिनके नाम यहाँ पे दे रखे हैं उनकी प्रशंसा करते हैं। अभी ज्ञान मार्गी रहस्यवाद, मतलब जो ज्ञान मार्गी रहस्यवाद था। अब एट पॉइंट्स हो गए हमारे। नाइन्थ माया, मीन्स माया का मतलब तो ऑलमोस्ट हम सभी जानते हैं कि माया से कि जो भक्ति काल था उसमें माया का क्या मतलब रहा होगा।
अब जो टेंथ पॉइंट है वो है रस। तो रस की दृष्टि से संत काव्य पर विचार करना उचित नहीं है, क्योंकि उन्होंने काव्य रचना के उद्देश्य से अपनी अभिव्यक्ति नहीं की। सामान्यतः उनके काव्य में शांत रस की प्रधानता और अद्भुत रस मिल जाता है। मतलब जैसे कि हमने अभी आदिकाल में देखा था वीर रस, श्रृंगार रस था, तो जो इसमें रस ज़्यादा नहीं मिलते, मिलते हैं तो शांत रस और अद्भुत रस ही मिलते हैं। तो हमारा आदिकाल हो चुका है, भक्तिकाल हो चुका है। दोनों के पॉइंट्स जो इनकी विशेषताएं हैं वो बहुत हार्ड नहीं है, बहुत इजी हैं, हो जाएगा। और बस इसमें अगर ये लिखने को आए इनकी विशेषता में हम दो दो तीन तीन लाइन भी लिखेंगे वो भी सफिशेंट रहेंगी। और रीतिकार इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बाकी आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। हम अब आधुनिक काल जल्दी से कवर कर देते हैं, unit 1 कंप्लीट हो जाएगा। अब जो आधुनिक काल है वो 1900 से लेके अब तक चलता आ रहा है। जो आधुनिक काल के बहुत सारे कवि हैं, लेखक हैं, वो हम सब जानते हैं और यहाँ पे भी कुछ के नाम दे रखे हैं। और जो इसकी विशेषताएं हैं वो सबसे पहले राष्ट्रवाद, जैसे कि अभी हमने औरों में पढ़ा आदिकाल में राष्ट्रवाद का अभाव था। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो कवि थे वो अपने आश्रयदाता को ही राष्ट्र मानते थे और जो राजा थे वो 10-15 ग्रामों को ही अपना अपना देश मानते थे। तो राष्ट्रवाद की यहाँ पे एक देश देश के प्रति, राष्ट्र के प्रति भावना उत्पन्न हुई। और सेकंड है सामाजिक चेतना, समाज सुधार की भावना। मतलब अभी तक जनजीवन से किसी को भी कोई लेना देना नहीं था, लेकिन यहाँ पे सामाजिक चेतना, समाज सुधार की भावना, क्योंकि ये वो टाइम चल रहा था जब अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हो चुका था, तो उसके लिए लोग हमारे देश को आज़ाद कराने के लिए तो राष्ट्रवाद की, देशभक्ति की ये सारी भावनाएँ ज़रूरी थीं। और हमारे थर्ड वही है भक्ति भावना, यानी देशभक्ति की भावना। अब फोर्थ हिंदू संस्कृति से प्यार। और फिफ्थ है प्राचीनतम और नवीनतम का समन्वय। मतलब जो प्राचीन प्राचीन हमारी परंपराएँ चलती आ रही थी उसके साथ साथ हमने जो नई चीज़ें थीं, आधुनिक चीज़ें थीं, प्रगति थी, टेक्नोलॉजी थी, उन सबको भी अपनाया। और निज भाषा से प्रेम, कि जो हमारी इतनी सारी अलग अलग बोलियाँ बन गई, हमें उससे प्रेम नहीं है, हमें एक भाषा चाहिए थी और जो कि हम हमें हिंदी मिली, जो हमें हिंदी मिली जिस जिससे हम सब जुड़ जुड़ पाए एक दूसरे से, क्योंकि वो ही हमारी राजभाषा है। प्राकृतिक चित्रण, वही कि प्राकृतिक का चित्रण इन सब में दिखाया गया है। हास्य व्यंग मीन्स जिसे हम इंग्लिश में आयरनी कहते हैं, कि अगर हम किसी पे ऐसे आयरनी करते हैं तो उस वक्त जो भारत की दुर्दशा थी वो उस पर जो लिखा जाता था आधुनिक काल में, वो हास्य व्यंग के उसमें लिखा जाता था। नाइन्थ है काव्य अनुवाद, जो ट्रांसलेशन होती थी, मतलब काव्य अनुवाद ट्रांसलेशन जो वो होती थी कि संस्कृत और अंग्रेज़ी काव्य के अनुवाद, जो संस्कृत और अंग्रेज़ी का वो अनुवाद किया जाता था।
अब टेंथ है इसमें रस, जो इसमें भी जो रस था वो वीर रस, श्रृंगार रस और करुण रस बताया गया। वीर रस कि लोगों में वीरता लाने के लिए, ताकि वो अपने देश के प्रति ही लड़ सकें। करुण करुण का मतलब होता है क्रोध लाने के लिए, कि जो ब्रिटिश थे उनके प्रति क्रोध लाने के लिए। और श्रृंगार रस, श्रृंगार रस यहाँ पे जो औरों में श्रृंगार रस हुआ है इसका मतलब वो नहीं है, यहाँ पे लिखा भी है। किंतु इस काल का श्रृंगार रीतिकालीन श्रृंगार जैसा नग्न श्रृंगार न होकर परिष्कृत रुचि का श्रृंगार है, वो देश के प्रति है, वो जो औरों में बताया गया है श्रृंगार रस वो वैसा नहीं है। तो इसी के साथ हमारा यूनिट फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है। So thank you everyone for watching our channel Education Tech.